Hello everyone, welcome back to your one channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स हमें आगे चल के देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करने वाले हैं कुछ intraday एंड swing stocks जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें आगे चल के देखने को मिल सकती है। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं nifty 50 की। आज भी इसने क्या किया है, बिल्कुल रेंज बाउंड रही है दोस्तों, कोई कारोबार यहाँ पे हुआ नहीं है, बिल्कुल भी मोमेंटम नहीं दिखाई है। जबकि bank nifty ने आज जो है दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम दिखाया है। अगर हम bank nifty को देखें तो दोस्तों इस जगह ओपन होती है, नीचे एक बार टेस्ट करने जाती है, फिर उसके बाद आप देख सकते हैं वन आवर की ये कैंडल है, क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे दिखाया है। वैसे आज कंप्लीट पूरे दिन में जो है बहुत ही ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिली है, ठीक है। उसके बाद वापस क्या किया प्राइस ने, एक बार रिवर्स किया, फिर वापस से हैमर कैंडल बन गई और फिर हैमर कैंडल का जैसे ही ये ब्रेकआउट होता है एक ज़बरदस्त मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो अगर मैं बात करूँ दोस्तों इस लेवल से लेके इस लेवल तक करीब करीब 2000 पॉइंट्स यहाँ पे जो है इसने रन अप किया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त सॉलिड तेज़ी थी यहाँ पे। I hope आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। बिकॉज दोस्तों आज क्या थी, bank nifty की एक्सपायरी थी, इसलिए इसमें मोमेंटम आनी थी और हो सकता है कल के दिन जो है nifty में आपको मोमेंटम दिखाई पड़े। तो आप एक चीज़ और देख सकते हैं दोस्तों, अभी मार्केट में ना प्रेशर हमें देखने को मिल सकता है बिकॉज ऑफ जब मैं आवरली टाइम फ्रेम में यहाँ पे देख रहा हूँ तो यहाँ पे आपको शूटिंग स्टार कैंडल यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। अब अगर ये एक्टिवेट हो जाती है, यहाँ पे कोई रेड कैंडल बन जाती है और इसका लो ब्रेक हो जाता है तो दोस्तों जो वापस से इसको ये 50,500 तक के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ सकता है। तो आने वाले कुछ दिनों में ये प्रेशर आपको कंटिन्यू दिखाई पड़ सकता है, इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। एंड कहना चाहूँगा अगर मान के चलो सीधा ही गैप अप ओपन होता है और इसी जगह पे सस्टेन कर देता है तो फिर से ये अपने ऑल टाइम हाई को क्रॉस करने की कोशिश करेगी ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं आज हमने किन किन स्टॉक्स में जो है एक अच्छी मोमेंटम को कैच किया है। तो सबसे पहला stock है दोस्तों दीपक फर्टिलाइजर। मैंने आपको Telegram channel पे शेयर किया था, कब 9:16 पे आपको शेयर कर दिया था, ठीक है, कि इसको जो है आप देख सकते हो। जब उस टाइम ये प्राइस जो है 633 पे था, ओके। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त इसने जो मोमेंटम दिखाई है। अगर मैं इसकी परसेंटेज की बात करूं तो हम 633 से लेके अगर मैं बिल्कुल हाई तक इसको मार्क करता हूं तो ये करीब करीब दोस्तों 4.5% हमारा मोमेंटम बनता है। बट intraday में दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि हम पूरा का पूरा मूवमेंट कैप्चर करें, किसी को नहीं पता होता कि ये कितना ऊपर उड़ जाएगा या कहाँ से रिवर्स कर जाएगा। तो हमें क्या करना होता है, या तो ट्रेल करते रहो एसएल को, या फिर अपना एक लिमिटेड बना के रखो कि भाई मुझे 1 से 1.5% या 2% ही मूवमेंट चाहिए दिन में intraday के दौरान।
उसमें आप निकल सकते हो, ठीक है ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ और बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। सबसे पहला stock है दोस्तों जुबिलेंट इंग्रेविया। इस स्टॉक्स को मैंने आपको पहले भी स्टडी कराया हुआ है और अभी आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा यहाँ पे चार्ट पैटर्न बना हुआ है। एक माराबोजू कैंडल के साथ में इसने जो है क्लोजिंग दी है। अब दोस्तों हमें देखना क्या है कि ये क्या करता है, इस रेजिस्टेंस से बार बार यहाँ से रिवर्स कर जा रहा था, ठीक है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं one two three four, four time ये जो है यहाँ पे टच कर चुका है। और जब किसी भी रेजिस्टेंस या सपोर्ट को बार बार प्राइस उसको टच करता है तो वो रेजिस्टेंस या सपोर्ट एक कमज़ोर हो जाता है और उसके ब्रेक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करना है दोस्तों, हमने नज़र रखनी है कल के दिन अगर ये मान के चलो इसी जगह ओपन हो जाता है और थोड़ा सस्टेन करे फिर यहाँ पे ब्रेक करता है तो हमें अच्छी मोमेंटम मिल सकती है। और ये भी हो सकता है दोस्तों कि आज इसने एक ज़बरदस्त मोमेंटम दिखाई है, कल हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग हमें आए, ये थोड़ा नीचे जाके क्लोज करे एंड उसके दो तीन दिन बाद वापस से रिवर्स करेगा, फिर अगर ये ब्रेक करेगा तो ज़बरदस्त मोमेंटम आपको यहाँ पे दिखाई दे सकता है। तो इस तरीके से आप जो इस stock को अपने एंड पे एक बार स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट stock है दोस्तों आलोक इंडस्ट्रीज। आप देख सकते हैं हमने इस लेवल के आसपास आपको स्टडी कराया था, बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम इसने जो बना के दिया हुआ था। अभी दोस्तों वापस इसी रेंज में ये आया है, यहाँ से ही इसने जो है क्या किया है, बाउंस बैक लिया है, ठीक है। अभी जो है कंफर्मेशन आ चुकी है क्योंकि ये जो जोन है दोस्तों आप देख सकते हैं इस जोन को ये ब्रेक करने की तैयारी में है। अभी अगर हम देखें तो काफ़ी दिनों से करीब फरवरी मंथ से लेके अभी जून चल रहा है दोस्तों, पाँच महीने हो चुके हैं, एक ही रेंज में ये क्या कर रहा है, कंसोलिडेशन कर रहा है, ठीक है। अब हमने क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। अगर ये ब्रेक करता है तो सीधा सीधा हमें जो टारगेट मिलेंगे वो एटलीस्ट यहाँ तक के टारगेट आपको दिखाई पड़ सकते हैं एंड उसके बाद ये वापस से इस हाई को भी टच करते हुए नजर आ सकता है, तो इसको भी अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों कैल्टॉन टेक, आप इसको भी देख सकते हैं। ये हमारा जो जोन है दोस्तों एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे बहुत बार प्राइस आके रिवर्स किया है, पीछे भी आप देखेंगे जाके तो इसमें बहुत बारी क्या हुआ है, यहाँ से रिवर्सल मिला देखने को। लेकिन कहना चाहूँगा दोस्तों अगर ये इस जोन में अगर घुस जाता है तो ये एटलीस्ट यहाँ तक तो जाना ही जाना है, जा सकता है ये यहाँ तक। उसके बाद अगर इस जोन को भी ये यहाँ पे सस्टेन करके ब्रेक करता है तो आगे एक अच्छी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। तो इसको भी अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए ताकि आगे इन फ्यूचर ये जो है प्राइस मूवमेंट करे तो आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिले, आपको चीज़ें समझ में आए। नेक्स्ट हो दोस्तों केसीपी लिमिटेड, आप इसको देख सकते हैं दोस्तों, इसने क्या किया, एक ही रेंज में काफ़ी दिन से यहाँ पे क्या कर रहा था, ट्रेड करा रहा था, ठीक है। इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, नेक्स्ट डे क्या हुआ, सीधा गैप अप ओपन हुआ, फिर एक ज़बरदस्त मोमेंटम दिखाया, ओके। बट उसके बाद क्या हुआ कि इसमें ना प्रॉफिट बुकिंग आ गई, ठीक है। और फिर आज के दिन इसने एक अच्छी मोमेंटम फिर से दिखाई है यहाँ पे एक हैमर कैंडल के साथ में। अब ये हमें देखना क्या है कि हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं अगर ये वाला जो जोन है ये वाली जो कैंडल है वन टू थ्री, अगर ये कैंडल यहाँ पे ब्रेक हो जाती है, एटलीस्ट इस वाली रेड कैंडल का सिक्सटी परसेंट यहाँ पे अपर साइड में कवर हो जाता है, तो ये वापस से अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। तो इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। Last but not the least Himadri speciality. आप इसको देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा चार्ट पैटर्न मेरे को यहाँ पे नजर आ रहा है। आप भी दोस्तों हर किसी चार्ट में पैटर्न्स ढूंढा करो ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लॉजिक समझ में आए। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने जो हाई लगाया था करीब दोस्तों चार सौ के आसपास का हाई लगाया था, ठीक है, चार सौ या तीन सौ नब्बे मान मान के चल सकते हैं आप। ये जो हाई लगाया उसके बाद इसने गिरावट दिखाई, फिर से आया, फिर सेम, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं one two three and then four, चार बार दोस्तों इस रेजिस्टेंस के आसपास ये आ चुका है और वापस रिवर्सल ले चुका है। बट आप अगर एक चीज़ देखोगे तो यहाँ पे कुछ चेंजेस मेरे को नज़र आ रहे हैं। क्या कि पहले जब मार्केट गिरी तो यहाँ पे जो लो लगाया, उससे नेक्स्ट टाइम जब गिरी तो जो लो लगा है वो इसे ऊपर का लो लगा है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इस तरीके से ट्रेंड लाइन हमारी ड्रॉ हो सकती है, ठीक है। तो ये क्या दर्शा रहा है, हायर हाइज हायर लोज की फॉर्मेशन यहाँ पे बनती जा रही है। हालांकि अगर मैं बात करूंगा हायर हाइज तो यहाँ पे बहुत ही कम बन रहे हैं, क्योंकि जो हायर हाइज है इसका वो एक ही जगह रुका पड़ा है, रेजिस्टेंस के आसपास है, ठीक है। लेकिन हमारे जो लोज हैं, हायर लोज, वो बनते जा रहे हैं। पहले ये लो लगाया इसने, फिर उसके बाद हायर लो लगाया, फिर हायर लो लगाया, मतलब जो लो लगा रहा है वो पिछले लो से ऊपर ही लगा रहा है, नीचे ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों सिंपल है कि प्राइस में यहाँ पे कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ है, और जब स्ट्रेंथ होती है तो मोमेंटम अच्छा खासा आता है। बस आ, देरी है कि इस प्राइस को थोड़ा सा यहाँ पे सस्टेन करे और फिर ब्रेक करता है, एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। तो इसको भी अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों लास्ट में कहना चाहूँगा, अगर आपने किसी भी स्टॉक्स में बाई या सेलिंग करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें, because this video only for education purpose. तो कैसी लगी ये वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें अपने सभी दोस्तों में ताकि उनको भी सीखने को मिले। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।